हेलो चैंपियंस, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग बहुत अच्छे हैं। आ, दोस्तों, मैं पी के मिश्रा आपका LETS SCORE100 में welcome करता हूं। दोस्तों, आज हम लोग अपनी CLASS 10 की Political Science का जो फर्स्ट चैप्टर है उसका थर्ड टॉपिक करने वाले हैं, जिसका नाम है Accommodation In Belgium। Last topic में हम लोगों ने बेसिकली लास्ट वीडियो में हम लोगों ने मेजोरिटेरियनिज्म इन श्रीलंका पढ़ा था। एंड आइए देखते हैं इस वीडियो में क्या कुछ है। तो हमारा आज का टॉपिक है Accommodation In Belgium। दोस्तों, जैसा कि हम लोग जानते हैं कि बेल्जियम यूरोप का एक बहुत छोटा सा देश, और हम लोग इस चैप्टर के फर्स्ट टॉपिक में पढ़ चुके हैं कि ये हमारे हरियाणा से भी छोटा है in terms of population and in terms of area both, right. तो बेल्जियम में जो मॉडल उन्होंने एडॉप्ट किया वो बहुत ही इनोवेटिव मॉडल है, और इस मॉडल की हेल्प से श्रीलंका की तरह, जैसे कि श्रीलंका में क्या हुआ, उन्होंने पावर शेयरिंग नहीं करी। जो दो मेजर ग्रुप्स थे, जो दो मेजर कम्युनिटीज थी श्रीलंका में, आप लोग जानते हैं सिन्हाला एंड तमिल, दोनों में जो कॉन्फ्लिक्ट्स हुए उसकी वजह से श्रीलंका में सिविल वॉर तक हो गया। लेकिन at the same time Belgium में उन लोगों ने डाइवर्सिटी को रिकॉग्नाइज किया और they tried for long 23 years, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं from 1970 to 1993 they kept trying for long 23 years so that country में पीस मेंटेन रहे और जो major linguistic groups French speaking, Dutch speaking and 1% German speaking थे, सारे लोग आपस में प्यार से मिलके रह सकें। आइए देखते हैं। तो the Belgian leaders took a different path. ये डिफरेंट पाथ, डिफरेंट पाथ किससे? श्रीलंका से डिफरेंट पाथ लिया। क्या डिफरेंट पाथ था? They recognise the existence of regional differences. Regional differences जैसे हम लोग देख सकते हैं, ये फ्लेमिश रीजन है जहां पे डच बोली जाती है, ये पूरा वैलोनिया रीजन है, राइट, जहां पे फ्रेंच बोली जाती है, और 1% यहाँ पे जैसा कि आप लोग देख सकते हैं 1% जर्मन स्पीकिंग लोग रहते हैं। तो these are the three major, these are the three major regions in Belgium.
right, and cultural diversities. तो उन्होंने रिकॉग्नाइज किया regional differences and cultural diversities को। जाहिर सी बात है डिफरेंट लैंग्वेज बोल रहे हैं तो उनकी बैकग्राउंड भी डिफरेंट होगी, उनके फेस्टिवल्स डिफरेंट होंगे, उनके कस्टम्स एंड रिचुअल्स डिफरेंट होंगे। इस चीज को बेल्जियम के लीडर्स ने पहचाना और इसको माना और दे ट्राइड वेरी हार्ड कि इसको कैसे एकोमोडेट करें ताकि तीनों रीजन्स, कौन कौन से तीन रीजन्स हो गए, फ्लेमिश रीजन जिसमें डच बोली जाती है, वेलोनिया रीजन जिसमें फ्रेंच बोली जाती है, और वन परसेंट, वन परसेंट जर्मन जो कि ये वाला एरिया है, ताकि पीसफुली सारे रह सकें। आइए देखते हैं इस इनोवेटिव मॉडल को उन्होंने अप्लाई कैसे किया, इंप्लीमेंट कैसे किया। So between 1970 to 1993 they amended their constitution 4 times so as to work out an arrangement that would enable everyone to live together, live together within the same country. जैसा कि आप लोग अगर इस पे ध्यान दें, nine, from 1970 to 1993, 23 long years they kept trying कि भाई कौन सा फॉर्मूला निकाला जाए, कौन सा अरेंजमेंट किया जाए कि जो टू मेजर लिंग्विस्टिक ग्रुप्स कौन कौन से हो गए, डच स्पीकिंग और French speaking. Dutch speaking country अगर पूरी बेल्जियम की बात करें तो डच स्पीकिंग पॉपुलेशन कितनी थी, 59%। डच, डच स्पीकिंग पॉपुलेशन, ये देखिए जो येलो में है ये फ्लेमिश रीजन है, और डच स्पीकिंग फ्लेमिश रीजन में डच स्पीकिंग पीपल कितने परसेंट, 59, 59। ये हमारा हो गया फ्लेमिश रीजन, ये जो येलो कलर से दिख रहा है ये हमारा हो गया फ्लेमिश रीजन। फ्लेमिश रीजन में डच स्पीकिंग लोग रहते हैं और टोटल पॉपुलेशन का ये 59%, राइट। एंड एक, एक प्रॉब्लम आप लोगों को आती होगी वाइल लर्निंग, बड़ा कंफ्यूजन हो जाता है यार कि फ्रेंच स्पीकिंग डच स्पीकिंग कितना परसेंट कहाँ पे। इसका ना बहुत ही सिंपल सा एक ट्रिक है, उसको हम लोग देखते हैं। जैसे देखिए हम लोगों के यहाँ एफडी बहुत पॉपुलर है, हम लोग एफडी करने के बड़े शौकीन होते हैं, हम लोग बैंकों में फिक्स डिपॉजिट करते हैं। इस एफडी की हेल्प से हम इसको ईजिली लर्न कर सकते हैं। ये हमारा हो गया Flemish region, F for fix deposit नहीं, एफ फॉर फ्लेमिश रीजन। और फ्लेमिश रीजन में क्या बोली जाती है, डच, राइट। और डच स्पीकिंग पॉपुलेशन कितनी है, 59%। दूसरा हम लोगों ने देखा जर्मन स्पीकिंग पॉपुलेशन कितनी है? ओनली वन परसेंट, उसको पहले लिख लेते हैं। तो जर्मन स्पीकिंग पॉपुलेशन है only one percent of the total population. अब ये मिला के कितनी हो गई? Fifty nine Dutch speaking and one percent German speaking, total हो जाता है सिक्सटी परसेंट। और सिक्सटी में अगर हम फोर्टी प्लस करें तो हंड्रेड ही तो होगा, तो फोर्टी परसेंट कौन हो गए? फ्रेंच स्पीकिंग, जो वेलोनिया रीजन में रहते हैं। ये आपका हो गया वेलोनिया रीजन, ये रेड वाला पूरा वेलोनिया रीजन है, ये थोड़ा सा छोड़ करके क्योंकि वन परसेंट ये जर्मन स्पीकिंग है। तो वेलोनिया रीजन में कौन रहते हैं? फ्रेंच स्पीकिंग। इस तरीके से हम इसे इजीली याद रख सकते हैं कि फ्लेमिश रीजन में डच स्पीकिंग 59%, जर्मन स्पीकिंग यहां पर रहते हैं ओनली वन परसेंट, fifty nine percent one percent sixty percent हो गया, रिमेनिंग फोर्टी परसेंट कौन होंगे? फ्रेंच स्पीकिंग होंगे, तो ये फोर्टी परसेंट फ्रेंच स्पीकिंग हो गए। इस तरीके से हम लोग इसे इजीली याद रख सकते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं। Now the arrangement they worked out is different, different from any other country and is very innovative. अभी हम लोग आगे देखेंगे कैसे इनोवेटिव है। ये वेरी इनोवेटिव इसलिए है कि उन्होंने कम्युनिटी गवर्नमेंट भी बनाई है, और इतना ही नहीं, सेंट्रल गवर्नमेंट जैसे हम लोगों के यहाँ होती है, government of India central government है, वैसे उनके यहाँ सेंट्रल गवर्नमेंट को फेडरल गवर्नमेंट बोलते हैं। फेडरल गवर्नमेंट में जैसा कि आप लोग जानते हैं कि फेडरल गवर्नमेंट या सेंट्रल गवर्नमेंट, हमारे यहाँ सेंट्रल गवर्नमेंट बोलते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, उनके यहाँ फेडरल गवर्नमेंट बोलते हैं बेल्जियम में। फेडरल गवर्नमेंट जो है पूरी कंट्री के लिए काम करती है। फेडरल गवर्नमेंट में French speaking and Dutch speaking जो मिनिस्टर्स हैं, मतलब फेडरल गवर्नमेंट में जितने टोटल मिनिस्टर्स होंगे, यानी प्राइम मिनिस्टर तो होगा, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स मिनिस्टर होंगे, प्राइम मिनिस्टर होंगे और मिनिस्टर्स होंगे। तो जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वहां की, जिसको वहां पे फेडरल गवर्नमेंट बोलते हैं, फेडरल गवर्नमेंट में number of French speaking ministers and number of Dutch speaking ministers, यानी दोनों मेजर लिंग्विस्टिक ग्रुप्स जो हैं, दोनों भी मेजर लिंग्विस्टिक ग्रुप से इक्वल मिनिस्टर्स रखे जाएंगे। आइए देखते हैं एक बार। तो पहला, एक बार हम लोग चलिए पढ़ लेते हैं, फिर हम लोग उसे ट्रिक देखेंगे बाद में। तो पहला हो गया, ये इनोवेटिव कैसे है इसको देखते हैं, और उससे फिर आगे लिखा है कि some of the elements of the Belgian model. इस पर क्वेश्चन आता है फाइव मार्कर, एक बार हम लोग क्वेश्चन देख लेते हैं फिर डिटेल से पढ़ते हैं। इस पर क्वेश्चन आता है एक्सप्लेन और describe the Important elements of Belgian model. अगर इस तरह का क्वेश्चन आएगा फाइव मार्कर होगा, और आप लोग जानते हैं जो फाइव मार्कर क्वेश्चन आता है बोर्ड के एग्जाम में उसका आंसर हमें 120 वर्ड्स में करना होता है और फाइव मार्कर फोर क्वेश्चंस आते हैं यानी 20 मार्क्स। तो ये हमारे फाइव मार्कर के हिसाब से इसको हम तैयार करते हैं। आइए देखते हैं। सो, हमारा फर्स्ट पॉइंट है constitution prescribes that the, please ध्यान दीजिए, the number of Dutch and French speaking ministers shall be equal in the central government. Again Belgium में सेंट्रल गवर्नमेंट को फेडरल गवर्नमेंट बोलते हैं और नंबर ऑफ मिनिस्टर्स जो होगा वो इक्वल होगा, दोनों लिंग्विस्टिक ग्रुप से इक्वल मिनिस्टर्स होंगे, राइट। एक चीज अभी चलिए यहीं डिस्कस कर लेते हैं। एक चीज अगर आप लोग आ, हम लोग ध्यान दें तो इजीली समझ पाएंगे कि पूरी कंट्री में मेजोरिटी किसकी है। पूरी कंट्री में मेजोरिटी है डच स्पीकिंग पीपल की, राइट, और माइनॉरिटी किसकी है, फ्रेंच स्पीकिंग पीपल की, है ना। इसको भी हम जब कैपिटल गवर्नमेंट ब्रसेल्स के बारे में पढ़ेंगे तो उस डिटेल में डिस्कस करते हैं, अभी इसी को कंटिन्यू करते हैं। नाउ पॉइंट नंबर वन का ए हो गया हमारा। नाउ पॉइंट नंबर वन का बी देखते हैं। सम स्पेशल लॉज, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला तो ये हो गया कि नंबर ऑफ मिनिस्टर्स इक्वल होगा सेंट्रल गवर्नमेंट में दोनों लिंग्विस्टिक ग्रुप से, राइट। और पॉइंट नंबर वन का ही बी पॉइंट हम देखते हैं, सम स्पेशल लॉज, यानी अगर बेल्जियम कंट्री में कोई बहुत इंपॉर्टेंट डिसीजन लिया जाना है जिसका कि बहुत बड़ा असर होगा, तो कोई भी लिंग्विस्टिक ग्रुप <clears throat> चाहे वो डच स्पीकिंग हो जो 59% है, चाहे वो फ्रेंच स्पीकिंग हो जो <clears throat> 40% है, यूनिलैटरल एक तरफा डिसीजन ले ही नहीं सकते, यानी कोई लॉ वो यूनिलैटरली बना ही नहीं सकते। दोनों लिंग्विस्टिक ग्रुप्स का एग्रीमेंट जरूरी है, राइट। देखते हैं, some special laws require the the support of the support of majority of the members from each linguistic group. एक बार फिर से रिपीट करता हूं, अगर कोई मेजर डिसीजन लिया जाना है बेल्जियम में बाय फेडरल गवर्नमेंट, तो दोनों लिंग्विस्टिक ग्रुप की मेजोरिटी वोट करेगी, तभी वो पर्टिकुलर लॉ बन पाएगा या तभी कोई पर्टिकुलर चेंजेस कॉन्स्टिट्यूशन में हो पाएंगे। अगर फ्रेंच स्पीकिंग चाहें या कि हम अकेले कोई मेजर डिसीजंस ले लें बेल्जियम में फेडरल गवर्नमेंट में, तो नहीं हो सकता। या अगर डच स्पीकिंग लोग चाहें कि भाई हम तो 59% हैं, जैसे श्रीलंका में अगर आप लोगों को याद हो, श्रीलंका में क्या किया उन्होंने 1948 में जैसे ही इंडिपेंडेंस मिलती है, आपने देखा कि थ्री मेजर डिसीजंस लिए गए, जिसको हम लोगों ने पीपोलर के नाम से, अगर आप लोग लास्ट वाली वीडियो देखें तो आप लोगों को पता चलेगा। यहाँ पे ऐसा नहीं हुआ, इन्होंने डच स्पीकिंग लोगों ने फ्रेंच स्पीकिंग लोगों को वैल्यू दी, उनके साथ पावर शेयर करी, और फिर फ्रेंच स्पीकिंग लोगों ने, अभी हम लोग आगे पढ़ेंगे, जो जो ये कैपिटल सिटी ब्रुसेल्स है, कैपिटल सिटी ब्रुसेल्स में फ्रेंच पीपल जो मेजोरिटी में थे, उन्होंने डच स्पीकिंग पीपल जो कैपिटल सिटी ब्रुसेल्स में माइनॉरिटी में थे, उनकी बात को मानी, उनको रिस्पेक्ट करा, उनके साथ पावर शेयर करी, राइट। तो मिलजुल के ही काम होता है। अगर कोई कोई भी कम्युनिटी या कोई भी, जैसे आ, आप लोगों की आ, क्लास में आपने देखा होगा, या हो सकता है आपका कोई फ्रेंड है जो हमेशा अपनी चलाता है, तो nobody likes to you know have a friend like one की जो हमेशा अपनी ही चलाए और आपकी बिल्कुल ना सुने। तो कंट्री के लेवल पे ही होता है। कंट्री में क्या होता है, बेसिकली ढेर सारे ग्रुप्स होते हैं, लिंग्विस्टिक लाइन्स पे, रिलीजन्स लाइन पे, है ना, तो मिलजुल के ही काम होता है। आइए देखते हैं। तो ये हम लोगों ने क्लियर किया, हमारा पॉइंट नंबर वन का ए और बी दोनों हो गया। पॉइंट ए में हमने देखा कि नंबर ऑफ मिनिस्टर्स दोनों लिंग्विस्टिक ग्रुप से बराबर बराबर होंगे। पॉइंट टू में हम लोगों ने ये देखा कि अगर कोई मेजर, पॉइंट वन के ही बी पॉइंट में हमने देखा कि अगर हम अगर बेल्जियम में कोई मेजर डिसीजन लिया जाना है तो दोनों लिंग्विस्टिक ग्रुप्स की मेजोरिटी की एग्रीमेंट होगी तभी लिया जा सकता है, यूनिलेटरल नहीं हो सकता। तो बेल्जियन गवर्नमेंट का जो एलिमेंट है पहला हम लोगों ने पढ़ लिया। दूसरा एलिमेंट क्या है, many powers of the central government. जैसे मोदी जी वाली हमारे यहाँ, वहां पे फेडरल गवर्नमेंट बोलते हैं। तो many powers of federal government have been given to state governments, क्योंकि जो लोकल इश्यूज हैं या जो लोकल प्रॉब्लम्स हैं उसके बारे में स्टेट गवर्नमेंट्स ज़्यादा अच्छे से समझ सकते हैं। बेसिकली यहाँ पे ऐसा इसलिए किया गया ताकि स्टेट गवर्नमेंट्स को स्ट्रांग बनाया जा सके, right. So many powers of the central government have been given to the state governments of the two regions of the country. कौन कौन से टू मेजर रीजन्स हैं? मेरे बार बार बोलने का मकसद यही होता है कि आप लोगों को याद हो जाए। तो two major regions of Belgium are Flemish region, जो कि ऊपर वाला है, फ्लेमिश रीजन येलो कलर से जो दिख रहा है, जहां पे डच मेजोरिटी में है, और दूसरा है वेलोनिया रीजन जहां पे फ्रेंच लोग हैं फोर्टी परसेंट, राइट। अब देखते हैं पॉइंट नंबर टू का ए हो गया, अब पॉइंट नंबर टू का B, the state governments are not subordinate to the central government. State government के अपने पावर हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट के अपने पावर्स हैं। सेंट्रल गवर्नमेंट परेशान नहीं कर सकती, जैसा कि हमारे केजरीवाल जी बोलते रहते हैं कि मोदी जी की गवर्नमेंट हमें ठीक से काम करने नहीं देती, राइट। तो इस तरह की बेल्जियम में कोई समस्या नहीं हो सकती क्योंकि जो स्टेट गवर्नमेंट्स है वो सेंट्रल गवर्नमेंट की सबॉर्डिनेट नहीं है। आइए हम लोग now will move to the next slide and next slide में देखते हैं what all do we have. Next हमारा पॉइंट है जो मैं आप लोगों से डिस्कस करना चाह रहा था वो यही है कि अभी तो हम लोगों ने ये देखा कि एक तो सेंट्रल गवर्नमेंट का अरेंजमेंट हम लोगों ने देख लिया, उसके बाद हम लोगों ने स्टेट गवर्नमेंट से देख लिया कि स्टेट गवर्नमेंट सबॉर्डिनेट नहीं है। अब तीसरा जो मेजर एलिमेंट है बेल्जियम गवर्नमेंट या बेल्जियन मॉडल का जो तीसरा एलिमेंट है वो है हमारा गवर्नमेंट इन ब्रसेल्स, ये जो कैपिटल में जो गवर्नमेंट है। आइए देखते हैं। So Brussels has a separate government in which both the communities have equal representation. अब मैं आप लोगों को ये दिखाना चाहता हूं, अगर हम लोग पिछली स्लाइड पे जाएं, अब देखिए ये रहा हमारा ब्रसेल्स, ये रहा ब्रसेल्स, ये हो गया कैपिटल सिटी। जैसे हमारे कैपिटल कैपिटल दिल्ली है, वैसे ही बेल्जियम की कैपिटल ब्रसेल्स है। ब्रसेल्स में क्या है, सीन बिल्कुल अलग है। एक बार फिर से रिपीट करता हूँ, सुनने से ज़्यादा याद होता है, मेरा यही मकसद होता है, इसलिए मैं बार बार रिपीट करता हूँ। आपने देखा कि पूरे बेल्जियम में मेजोरिटी में कौन है, डच स्पीकिंग, जो फ्लेमिश रीजन में रहते हैं, और फ्रेंच स्पीकिंग ओनली 40% है जो वेलोनिया रीजन में रहते हैं। लेकिन कैपिटल सिटी ब्रसेल्स में खेल उल्टा है। इसको देखिए, ब्रसेल्स में क्या है, 80% जो पॉपुलेशन है, 80% पॉपुलेशन फ्रेंच स्पीकिंग है और 20% पॉपुलेशन डच स्पीकिंग है, राइट। ये हुआ कैपिटल सिटी ब्रसेल्स में, कैपिटल सिटी ब्रसेल्स में ये कंपोजिशन है। लेकिन पूरी कंट्री में तो आप लोग जानते हैं, जैसे भी हम हम लोगों ने देखा था, एक बार फिर से लिख दे रहा हूं, आप लोग देख लीजिए कि फ्लेमिश रीजन में, ये हमारा रहा फ्लेमिश रीजन, फ्लेमिश रीजन में डच स्पीकिंग लोग रहते हैं जिनकी पॉपुलेशन है 59%। कंपेयर कर पाएंगे हम लोग। फिर हम लोग इस रीजन की बात नहीं करें, पहले हम वन परसेंट की बात कर लेते हैं। और जो जर्मन स्पीकिंग पॉपुलेशन है जर्मन स्पीकिंग पॉपुलेशन है वो वन परसेंट है। अब 59 एंड 160 हो गया, रिमेनिंग 40 परसेंट जाहिर सी बात है जो वैलोनिया रीजन में रहते हैं और फ्रेंच बोलते हैं वो हो जाएगा अपना 40 परसेंट। इस तरीके से हम इसे याद रख सकते हैं। आई होप ये हेल्पफुल है। प्लीज़ कमेंट करके बताएं कि आपको कितना हेल्पफुल लगेगा, राइट। तो ये पूरी कंट्री की कंपोजिशन है पॉपुलेशन की, और ये कैपिटल सिटी ब्रसेल्स की कंपोजिशन है पूरे पॉपुलेशन की, राइट। आइए देखते हैं अगली स्लाइड में चल के हम देखते हैं कि क्या है। तो हियर वी कैन सी, जहां तक कैपिटल में गवर्नमेंट की बात है उसमें Brussels has a separate government in which both the communities have equal representation. The French speaking people accepted equal representation in Brussels, capital city में, चूंकि French 80%, French population 80% है, बिकॉज क्यों ऐसा क्यों? क्योंकि Dutch speaking community has accepted equal representation in the central government. तो वही बात हुई, अगर आप रिस्पेक्ट देंगे दूसरे को, दू, दूसरा भी आपको रिस्पेक्ट देगा, राइट। तो ये हम लोगों ने अभी तक क्या पढ़ा, सेंट्रल गवर्नमेंट का पढ़ा हम लोगों ने, फिर स्टेट गवर्नमेंट पढ़ा, अब हम लोगों ने पढ़ा separate government in Brussels, right. जिसमें सेंट्रल गवर्नमेंट में हम लोगों ने क्या पढ़ा था, सेंट्रल गवर्नमेंट पे number of ministers, French speaking ministers and Dutch speaking ministers का नंबर इक्वल होगा। और यहां पे भी हमने देखा जो ब्रुसेल्स में कैपिटल गवर्नमेंट है, कैपिटल में जो गवर्नमेंट है बेसिकली, इसमें भी number of ministers, basically Brussels has separate government, और इसमें भी जो दोनों कम्युनिटीज हैं उनका नंबर भी इक्वल है। क्लियर हो गया? आगे बढ़ते हैं। नाउ फर्स्ट सेंट्रल गवर्नमेंट का एलिमेंट हो गया, सेकंड स्टेट गवर्नमेंट का एलिमेंट हो गया, third there are four, basically there are four elements of Belgian model. तो थ्री एलिमेंट्स हम लोगों ने पढ़ लिए। हमारा फोर्थ एलिमेंट होगा जो कि बहुत ही इनोवेटिव है रियलिटी में, वो है कम्युनिटी गवर्नमेंट। अब कम्युनिटी गवर्नमेंट में क्या है, हम लोग जानते हैं कि बेल्जियम में three basically two major linguistic group है, लेकिन वन परसेंट जो जर्मन है उन्होंने देखो उनका भी ख्याल रखा, इग्नोर नहीं किया। ऐसा नहीं चलो हम मेजोरिटी में हैं श्रीलंका की तरह, हम इनको तो मतलब नेस्त नाबूद कर देंगे इनके, क्या वन परसेंट, देखो देखो, लेकिन वैल्यू दी उन लोगों ने, राइट। तो जो कम्युनिटी गवर्नमेंट है, कम्युनिटी गवर्नमेंट को Dutch speaking, French speaking and one percent German speaking, ये सारे लोग अपनी अलग अलग कम्युनिटी गवर्नमेंट को इलेक्ट करेंगे, है ना। आइए देखते हैं डिटेल में। Apart from the central and the state government, there is a third kind of government and this is this is known as community government and is elected by the elected by the people belonging to one language community. यानी डच स्पीकिंग लोग अपनी कम्युनिटी गवर्नमेंट इलेक्ट करेंगे, फ्रेंच स्पीकिंग लोग अपनी कम्युनिटी गवर्नमेंट इलेक्ट करेंगे और जर्मन स्पीकिंग लोग अपनी कम्युनिटी गवर्नमेंट इलेक्ट करेंगे। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि कौन कहां रहता है, पूरी कंट्री के लेवल पे एक गवर्नमेंट होगी डच स्पीकिंग लोगों की, एक गवर्नमेंट होगी फ्रेंच स्पीकिंग लोगों की और एक गवर्नमेंट होगी कम्युनिटी गवर्नमेंट होगी बेसिकली, राइट। इनको कम्युनिटी गवर्नमेंट बोलेंगे। और डच हो गया, फ्रेंच हो गया और जर्मन की। जो इस पर्टिकुलर लैंग्वेज स्पीकिंग ग्रुप की educational, cultural, this government has the power regarding cultural. Cultural मतलब क्या हो गया, फेस्टिवल्स हो गए, कस्टम्स हो गए, रिचुअल्स हो गए, एजुकेशनल and language related issues. तो जाहिर सी बात है अगर जो फ्रेंच लैंग्वेज स्पीकिंग पीपल की जो प्रॉब्लम है या जो इश्यूज है, या डच स्पीकिंग कम्युनिटी की जो प्रॉब्लम एंड इश्यूज है, या जर्मन स्पीकिंग पॉपुलेशन की जो प्रॉब्लम इश्यूज है, या उनकी कल्चर की जो अंडरस्टैंडिंग है, बेटर अंडरस्टैंडिंग तो रेस्पेक्टिव कम्युनिटी को ही होगी ना। तो ये इस मायने में बड़ा ही इनोवेटिव है, राइट। एक पर्टिकुलर कम्युनिटी की क्या प्रॉब्लम है एक आउटसाइडर उतने अच्छे से नहीं समझ सकता। For example Dutch speaking, Dutch language speaking लोगों के क्या प्रॉब्लम है, क्या इश्यूज है, उनकी कल्चर क्या है, उनकी कस्टम क्या है, आप एज एज एन आउटसाइडर देख तो सकते हो बट उतनी अच्छी तरीके से आप नहीं समझ सकते हो। तो अपने आप में एक बहुत ही ये इनोवेटिव स्टेप है बेल्जियन गवर्नमेंट में, कम्युनिटी गवर्नमेंट, है ना। सो बेसिकली एक बार हम लोग हम लोग देखते हैं कि हम लोगों ने क्या क्या पढ़ा। बेसिकली जो पांच फाइव मार्कर हमारा क्वेश्चन बनेगा कि जो बेल्जियन मॉडल के इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स हैं उसको डिस्क्राइब करिए, एक्सप्लेन करिए। तो हम लोगों ने क्या पढ़ा फटाफट देखते हैं। इसको एक फॉर्मूला के हेल्प से भी हम लोग, एक ट्रिक की हेल्प से भी हम लोग लर्न कर सकते हैं, और वो ट्रिक है C cube S, C cube S, C cube S, where first C first C stands for first C stands for central government, second C state stands for capital, basically capital government, government in capital city of Brussels. Second C stands for community government, community government. ये हो गया हमारा सी क्यूब। एंड ये जो हमारा एस है, S stand for state government, जिसमें हम लोगों ने क्या पढ़ा था, हम लोगों ने दो मेजर बातें पढ़ी थी कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट्स है उससे ढेर सारे सब्जेक्ट्स लेकर के स्टेट गवर्नमेंट्स को दे दिए गए और state governments are not subordinate to central government. So major elements of Belgian model four हैं और फोर हम लोगों ने देख लिए। सी क्यूब एस के ट्रिक से हम इसे याद रख सकते हैं। नाउ <laughs> अब हम देखते हैं कि ये जो बेल्जियन मॉडल उन्होंने एडॉप्ट किया, इसकी वजह से बेल्जियन लोगों का क्या फायदा हुआ। इसके उलट में अगर हम देखें कि श्रीलंका के लोगों ने जो मेजोरिटेरियनिज्म का रास्ता अपनाया, उनके यहाँ क्या हुआ, इसकी वजह से सिविल वार हो गई, मेनी लाइफ्स वर लॉस्ट, बहुत ज़्यादा इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स हुई, लोगों को एज ए रिफ्यूजी दूसरे कंट्रीज में जाना पड़ा श्रीलंका में। लेकिन यहाँ पे क्या हुआ, वहाँ पे तो नुकसान ही नुकसान हुआ, कंट्री को सिविल वॉर देखना पड़ा। लेकिन यहाँ पे देखते हैं तो इस पे भी एक क्वेश्चन आ सकता है कि जो बेल्जियन मॉडल बेल्जियन के लोगों ने अपनाया, एडॉप्ट किया, उसके क्या बेनिफिट्स या फायदे हुए। आइए देखते हैं। So Belgian model have worked well so far. They helped to, to avoid civic strife. Civic strife बोल लीजिए या सिविल वॉर बोल लीजिए, एक ही बात है। Basically Dutch speaking, French speaking and German speaking groups में, कम्युनिटीज में लड़ाई नहीं हुई, पीस मेंटेन रही, हार्मनी मेंटेन रही। तो they help to avoid civic strife between two major communities, Dutch and French. Possible division of the country on linguistic lines. अगर हम लोग श्रीलंका वाला एग्जाम्पल याद करें, क्या था वहां पे, पहले, पहले जो एल टी टी ई थी, जो एक मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन थी, पहले जो श्रीलंकन तमिल्स थे वो केवल रीजनल ऑटोनॉमी की बात करते थे, लेकिन जो सिन्हाला कम्युनिटी लेड गवर्नमेंट थी, जो बुद्धिस्ट रिलीजन को फॉस्टर करती थी या एंड प्रोटेक्ट करती थी, उन्होंने मना कर दिया, नहीं हम तो आपके सुनेंगे नहीं। लास्ट में उन्होंने क्या किया, मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन बनाया एंड दे स्टार्टेड डिमांडिंग कि भाई हमारा जो नॉर्थ और ईस्ट का रीजन है श्रीलंका का, हम तो अपना सेपरेट तमिल ईलम बनाएंगे, सेपरेट कंट्री ही बनाएंगे। लेकिन यहाँ पे क्या हुआ, उन्होंने बहुत प्यार से इशू को सॉल्व कर लिया। Possible division of the country on linguistic line हुआ ही नहीं, सारे प्यार से रह रहे हैं, चाहे डच स्पीकिंग हो, चाहे फ्रेंच स्पीकिंग हो, चाहे जर्मन स्पीकिंग हो। डच लोगों ने सेंट्रल गवर्नमेंट में फ्रेंच लोगों को इक्वल रिप्रेजेंटेशन दिया, तो फ्रेंच लोगों ने कैपिटल सिटी ब्रुसेल्स में जो गवर्नमेंट बनी, डच लोग जहां पे ओनली ट्वेंटी परसेंट थे, माइनर थे, वहां पे उनको इक्वल रिप्रेजेंटेशन दिया। मेरा ना ये जो फैक्ट्स हैं उनको बार बार रिपीट करने का केवल एक ही मोटो होता है कि आप लोगों को लर्न हो जाए, क्योंकि सुनने से चीज़ें ज़्यादा याद होती हैं। आप लोग इस मेथड के बारे में कमेंट जरूर करें कि ये हेल्पफुल है कि नहीं। थोड़ा सा टाइम तो लगता है, बट मुझे ऐसा लगता है कि शायद आप लोगों को ये हेल्पफुल होगा आप लोगों के लिए, इसलिए मैं रिपीट करता हूँ। अब हम तीसरा बेनिफिट देखते हैं। व्हेन मेनी कंट्रीज, तीसरा benefit, when many countries of Europe came together to form EU, European Union, जिस, जिस यूरोपियन यूनियन ने मिलकर के एक करेंसी भी बनाई है, आप लोग जानते हैं यूरो। तब उन लोगों ने ब्रसेल्स, बेल्जियम की कैपिटल ब्रसेल्स को अपना हेडक्वार्टर बनाया, क्योंकि दे वर इम्प्रेस्ड कि देखो कितनी डाइवर्सिटी को, लिंग्विस्टिक एंड कल्चरल डाइवर्सिटी को कितना ब्यूटीफुल वे में हैंडल किया और कितने कोऑपरेटिव हैं, चाहे डच हो सेंट्रल गवर्नमेंट में, फेडरल गवर्नमेंट में, चाहे फ्रेंच हो कैपिटल गवर्नमेंट में। राइट। अब देखते हैं लास्ट पॉइंट क्या है हमारा। तो लास्ट पॉइंट है हमारा, देखते हैं। In Belgium the leaders have realized that the unity of the country is possible only by respecting the feelings and interests of different communities and regions. Sri Lanka में क्या हुआ, उन्होंने सिन्हाला को ऑफिशियल लैंग्वेज भी बनाया, बुद्धिज्म जो उनका सिन्हाला कम्युनिटी का रिलीजन था उसको प्रोटेक्ट एंड फॉस्टर भी किया, और सिन्हालीज कम्युनिटी को government jobs and university positions में प्रेफरेंस दी। मतलब total disregard and disrespect of Sri Lankan Tamils. एक यहां पे देख लीजिए कितना ब्यूटीफुली वर्कआउट किया, राइट। चलिए now will move to the next slide which talks about ये जो दोनों कंट्रीज़ का हम लोगों ने बेसिकली हमारा जो चैप्टर है ये इन दोनों कंट्रीज़ के एग्जाम्पल से हमें ये समझाना चाह रहा है कि हमें डाइवर्सिटी को, चाहे वो लिंग्विस्टिक डाइवर्सिटी हो, चाहे वो कल्चरल डाइवर्सिटी हो, चाहे वो रिलीजन की डाइवर्सिटी हो, उसको रेस्पेक्ट करना चाहिए एंड पीसफुली हारमोनियसली तभी रह सकते हैं और कंट्री ग्रो कर सकती है। सो बेसिकली इसमें हम यही देखेंगे कि क्या लर्निंग से, इस पर भी क्वेश्चन आता है तो क्विकली क्विकली देख लेते हैं। तो learnings from the stories of Belgium and Sri Lanka. दोनों डेमोक्रेसी हैं, श्रीलंका भी डेमोक्रेसी है, बेल्जियम भी डेमोक्रेसी है, but the way they handled diversity was very different. They dealt with the question of power sharing differently. In Belgium, the leaders have realized that the unity of the country is possible only by respecting the feelings and interests of different communities and regions. ऐसा नहीं कोई कंट्री का कोई ऐसा हिस्सा जहां पे डेवलपमेंट ना हो या उस एरिया के, उस पर्टिकुलर एरिया के लोगों की इंटरेस्ट एंड विशेष को ध्यान में रखा जाए। अगर श्रीलंका वाले से आप लोग कंपेयर करेंगे तो देखो, सोचिए कि सिन्हाला कम्युनिटी ने श्रीलंकन तमिल के साथ कितनी ज़्यादती करी। यहाँ देखिए कितना ब्यूटीफुली लोगों ने चीज़ों को you know workout किया। सच अ रियलाइजेशन, देखिए कितनी अच्छी, मतलब इफ अगर हम लोग कीवर्ड से फोकस करें, द लीडर्स डच कम्युनिटी के लिए जो पूरी कंट्री में 59% थे, the leaders have realize the unity, actually Dutch और फ्रेंच दोनों ने कोऑपरेट किया है, realize the unity of the country is possible only by respecting the feelings and interests of different communities. Now next point है, such a realization resulted in mutually acceptable arrangement for sharing power, right? अब श्रीलंका वाला तो आप लोग जानते हैं, लेकिन फिर भी थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। श्रीलंका में क्या हुआ? Sri Lanka shows us a contrasting example. इसमें क्या हुआ? It shows us that if a majority community wants to force, वास्तव में उन्होंने फोर्स किया था अपनी इंटरेस्ट एंड विल विशेष को, force its dominance over the others and refuses to share power. अगर श्रीलंका में वो लोग मान लेते कि भाई रीजनल ऑटोनॉमी दे देते तो कोई नुकसान थोड़ी था, बट एक होता है ना कि हम लोग नंबर में ज़्यादा हैं तो हम अपनी चलाएंगे। तो इस मामले में मानना पड़ेगा कि यूरोपियंस काफ़ी लिबरल हैं। हमारे साउथ एशिया में इस तरह का कल्चर है कि माइट इज़ राइट, है ना, तो वो थोड़ा सा गलत हो जाता है। It can undermine the unity of the country. आप बिल्कुल देख लीजिए, श्रीलंका में सिविल वॉर हो गई। सिविल वॉर में आ, दोनों ही कम्युनिटी के, चाहे सिन्हाला कम्युनिटी रही हो चाहे श्रीलंकन तमिल्स रहे होंगे, a lot of people were killed, economy badly affected हुई इस सिविल वॉर की वजह से, है ना। और कितनी भी डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़, उस जो जो फंड उस पर खर्च हुआ, कितनी डेवलपमेंटल एक्टिविटी हो सकती है, हॉस्पिटल्स हो सकते थे, स्कूल्स हो सकते थे, है ना। तो दोस्तों आई होप आप लोगों को आ, ये वाला टॉपिक अच्छा लगा। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं कि ये लेक्चर आपको कैसा लगा। Thank you so much.